जैहीन दोस्तों स्वागत है आप सभी को KPS Study Point YouTube चैनल पर तो आप सभी को बता दे इंडियन नेभी के तरप से फाइनली जो है वेकेंसी का ओफिसियली नोटीस जारी कर दिया गया है यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं अभी हम जो है इंडियन नेभी के ओफिसियली लाइट पर है यहाँ पर आप सभी देख सकते हैं और यहाँ पे जो है न्यू अपडेट जारी किया गया है अप्लिकेशन विंडो फो सेलर इंटरी डवल ए अंड एसेसर टू अबलिक दो हजार एकईस बैच इज लाइकली टू और यहाँ पे आप सभी देखेंगे यहाँ आप दिया गिया है लाइकली टू ओपेन फर्म 26 अपरिल 2021 टू 30 अपरिल 2021 यानि कि 26 अपरिल से जो है आपका फर्म अपलाई शुरू हो जाएगा हालांकि फूल नोटिफिकेशन अभी जारी नहीं किया गया है लेकिन जो आपका यहाँ पे इंडियन ने भी किया जो ओफिस जो है अपलाई शुरू हो जाएगा और 25 अपरिल तक जो है इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा फूल नोटिफिकेशन तो यह जो अपडेट है आज जारी किया गया है और आप सभी को बता दे कि काफी दिनों के बाद यह वेकेंसी आया है जैसे कि आपको पता ह 2020 में दो भरती जो है जो है जो है जुन जुलाई का और एक नवमबर मद का तो 2020 में तो यह भी वेकेंसी नहीं आया लेकिन जो है 2021 में आपका यह भरती 26 अप्रिल से अप्लाई सूरू हो जाएगा तो अगर आप सभी भी डबल ए और स्से आर में जाना चाहते हैं तो आप या आपको बता दे कि जो ये भरती है इसके अंत्रगत आपका हाइट जो है यानि कि हाइट जो आपका रहेगा ये रहेगा 157 सेंटीमीटर यानि कि इस भरती के अंत्रगत आपका हाइट 157 सेंटीमीटर रहेगा अगर आपका हाइट 157 सेंटीमीटर है तो इस फर्म को आप अ बता दे कि इसका जो exam होगा, वो exam होगा, online exam होगा इसमें, यानि कि online exam होगा, educational qualification की बात करें, यानि कि educational qualification यानि कि इसमें पढ़ाई की बात करें, तो 12th pass होना चाहिए, 12th pass है, तो आप सब भी इस firm को apply कर सकते हैं, लेकिन आपको बता दे अगर आप double A के लिए apply करना चाहते हैं तो 12th जो है आपका PCM से होना चाहिए, यानि physics, chemistry और math subject से, और 60% marks तो आपका minimum होना ही होना चाहिए, तो double A में आप apply कर सकते हैं, इसके बात करें, ACSR के लिए, तो ACSR के लिए 12th pass होना चाहिए, और math और physics जो है 12th में आपका होना आवास्यक है, math और physics जो है, अनिवार है, तो आप 12th pass है, तो इस firm को apply कर सकते हैं, और ACSR में 50% marks मांगा जाता है, यानि कि 50% आपका marks होना चाहिए, 12th में अगर आप ACSR के लिए apply करते हैं, तो और double A के लिए 60%, इसके अलावा बात कर लें, अगर age limit की, तो age आपको बता दे, age जो है 17 से लेकर 20 वरस तक है आपका, त लेकिन काफी student का सवाल ये होगा, कि जो 2020 में vacancy होने वाला था, जो दो भरती नहीं हुआ है, उन लोगों के लिए क्या age में छूट मिलेगा या नहीं मिलेगा, तो इसका notification जो है 25 April को आ जाएगा, full notification, तो उस दिन जो है confirm पता चल जाएगा कि age में छूट मिलेगा या नहीं म चुका है, और उस दो भरती का जो है लगबक एक साल या छे मन्त का age में छूट आपको दिया जाएगा, तो age में छूट जरूर मिलेगा, लेकिन confirm अभी नहीं बता सकते हैं, क्योंकि अभी full notification नहीं आया है, इसके अलावा आप सभी को बता दे, कि अगर आप 17 से 20 बर्स्त के बीच है, तो आप सभी तो form apply कर ही सकते हैं, लेकिन अगर इस से आप जादा है, तो notification आने के बाद पाता चलेगा कि ये जमें छूट मिला या नहीं, अभी केवल सोट notice जारी किया गिया है, तो इस भरती के बारे में ये कुछ update था जो मैंने आपको बता दिये, जैसे ही इस लेकर इसका officially notification आता है, मैं आप सभी के लिए कलक से वीडियो बना दूँगा, और अगर आप सभी चाहते हैं इसका complete detail वीडियो बनाने के लिए तो नीचे comment box में बताइए, हम next वीडियो आप सभी के लिए बना देंगे, कि इसका selection process से लिए बस क्या क्या है, तो फिर नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिए जय हिंद बंदे मातरम